Hello dear students, welcome back to my channel physics SPC rotational motion का एक question. A wheel is rolling on a plane surface. यहाँ पर रोलिंग का मतलब प्योर रोलिंग से ही है, rolling without slipping. The speed of a particle on highest point of the rim is 8 metre per second. The speed of the particle on rim of the wheel at the same level as the centre of the wheel will be. अच्छा क्वेश्चन है, पहले समझते हैं। देखो ये एक फिक्स सरफेस है, पहले हॉरिजॉन्टल फ्लेक्स फिक्स सरफेस है ना। अगर इस पर कोई व्हील है, ये, ये प्योर रोलिंग कर रहा है, प्योर रोलिंग विदाउट स्लीपिंग, तो इसकी कंडीशन क्या होती है? सेंटर ऑफ मास की जो वेलोसिटी होती है, ये v, ये सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है, यहाँ पे वी सी ओ एम बराबर वी मान लेता हूँ, और ये चल भी रहा है और घूम भी रहा है। तो कंडीशन ऑफ प्योर रोलिंग कहती है कि जो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है v equal to R omega. ये condition of centre of mass की वेलोसिटी है, ये वी सी ओ एम है, ऐसे लिख सकते हो यहाँ पे V C O M equal to R omega, centre of mass की velocity v equal to R omega. ये, ये कंडीशन ऑफ प्योर रोलिंग लगाई। अच्छा, अब इसको आप प्योर रोलिंग को दो पार्ट में डिवाइड कर लो। एक बार आप ट्रांसलेशनल मोशन मान लो ओनली। अगर ट्रांसलेशनल मोशन करोगे तो इस पॉइंट की जो वेलोसिटी है, इस पॉइंट की जो वेलोसिटी है, इस पॉइंट की जो वेलोसिटी है, हर एक पॉइंट की वेलोसिटी सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी के बराबर होगी, अगर ये केवल स्लिप कर रहा है तो, है ना। तो यहाँ पे v, यहाँ पे भी v, क्योंकि v मानी है मैंने सेंटर ऑफ मास की, यहाँ पे v, यहाँ पे भी v और यहाँ पे भी v। प्लस अब आप इसको, इसी स्फीयर को सेंटर ऑफ मास पे पार्ट बैठ के केवल रोटेशनल देखो, ओनली रोटेशनल, और कहाँ पे बैठ के देखो, विद रेस्पेक्ट टू सेंटर। अगर आप सेंटर पे बैठ, चीटा बन के बैठ जाओगे और ये केवल घूम रहा हो, ओनली ये ट्रांसलेशनल और ये रोटेशनल, है ना, और ये केवल घूम रहा हो, सेंटर ऑफ मास पे बैठ के देखेंगे उसकी रेडियस are है, तो इसमें सर्कुलर मोशन वाले इस पार्टिकल की वेलोसिटी कितनी होगी, सर्कुलर मोशन वाला फॉर्मूला लगाइए, v बराबर आर ओमेगा। ये सर्कुलर मोशन का फॉर्मूला है, लेकिन ये सर्कुलर मोशन का फॉर्मूला नहीं है, ये अलग तरीका, ये कंडीशन है, ये सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है भैया v, और सेंटर पे ये आर जीरो है, फिर भी v बराबर आर ओमेगा लिख रहे हैं। यहाँ पे इसकी डिस्टेंस r थी इसीलिए आर ओमेगा लिखा है ना। और यहाँ पे देखेंगे तो इसकी वेलोसिटी, क्योंकि यहाँ से जब किसी पार्टिकल को देखोगे तो एवरी पार्टिकल सर्कुलर मोशन करेगा, ये सर्कुलर मोशन वाला फॉर्मूला है, v बराबर आर ओमेगा। ये अलग चीज है, ठीक है ना, इसको प्रूव करने का तरीका अलग होता है। ये फिक्स सरफेस के लिए वैलिड है बस केवल, है ना। ये यहाँ पे आर ओमेगा आएगा, यहाँ पे भी आर ओमेगा होगा, ऐसे। ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, ये सर्कुलर मोशन के लिए लगा रहे हैं और ये कंडीशन अलग है, ठीक है। अभी दोनों अलग अलग करा है, अब इन दोनों को मिला के ही तो ये बनता है, तो इन दोनों को मिला के क्या बन गया भैया, ये ये दोनों को मिला के बनेगा। तो यहाँ पे वेलोसिटी कितनी होगी, v और आर ओमेगा, दोनों की डायरेक्शन सेम है, तो यहाँ पे होगी v प्लस आर ओमेगा, और यहाँ कितनी होगी, इधर की तरफ आर ओमेगा और इधर की तरफ v, ऐसे। यहाँ पे भी ये सेंटर ऑफ मास के सीक्वेंस में पूछ रहा है, यहाँ पे है ना, सेम लेवल में पूछ रहा है, same level of centre of mass, rim पर पूछ रहा है बट, तो यहाँ पे देख लो चाहे, यहाँ पे v और यहाँ पे ऐसे होगी आर ओमेगा, एक ही जैसा हुआ यहाँ पे और यहाँ। लेकिन ये तो combined translational plus rotational motion हो गया ओनली। अब इसमें प्योर रोलिंग की कंडीशन लगा दो, तो प्योर रोलिंग की कंडीशन जब लगा दोगे तो और आसान हो जाएगा। प्योर रोलिंग की कंडीशन लगाओगे तो प्योर रोलिंग की कंडीशन क्या होती है कि जो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी है ना v, वो आर ओमेगा के साथ रिलेशन रखती है, इसलिए R omega is equal to V हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे आर ओमेगा की जगह v लिखेंगे तो ये टू वी, और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ ये भी v हो जाएगा और ये भी v। ऐसे इस वाले पॉइंट पे देखते हैं सेंटर के लेवल में, तो इधर ये v होता और ये भी v होता। अब इन दोनों का रिजल्टेंट निकाल लो वेक्टर वाले कंसेप्ट से, तो इन दोनों का रिजल्टेंट पैरेललोग्राम बनाओगे, रिजल्टेंट बाइसेक्टर से जाएगा क्योंकि वर-, दोनों बराबर हैं, और वी रूट टू आएगा, और ये ऐसे भी इसका भी आएगा, डायरेक्शन अलग होगी लेकिन मैग्नीट्यूड तो सेम ही होगा ना, वी रूट टू है ना। तो इस पॉइंट पर ये वाली वेलोसिटी पूछ रहा है हमसे, लेकिन क्वेश्चन में प्योर रोलिंग वाली कंडीशन में हाईएस्ट पॉइंट पर ये वाली वेलोसिटी क्वेश्चन में गिवन है। कह रहा है the speed of the particle on the highest point of the rim 8 metre per second, तो ये टू we दे रखा है हाईएस्ट पॉइंट पे, तो टू वी है ना, तो ये 8 मीटर पर सेकंड दे रखी है। तो जब टू we 8 metre पर सेकंड है तो आपको नहीं लगता कि वी की वैल्यू 4 मीटर पर सेकंड होनी चाहिए? और ये वाली जो वेलोसिटी है हाईएस्ट पॉइंट के सेम लेवल में जो वेलोसिटी है वो ये वी रूट टू और वी की वैल्यू 4 रूट टू मीटर पर सेकेंड, ये आंसर होना चाहिए। अच्छा ये कैसे आया तो समझ में आता है, रिजल्टेंट वेलोसिटी का वेक्टर वाला फॉर्मूला आता है ना सबको, वी वन का स्क्वायर प्लस वी टू का square plus two V one V two cos ninety degree तो है इन दोनों के बीच में एंगल, इन दोनों का रिजल्टेंट निकालें तो, तो कॉस 90 तो जीरो हो जाएगा। और वी वन और वी टू बराबर हैं, वी वन भी वी है और वी टू भी वी है, तो V square plus V square, तो ये टू वी स्क्वायर, तो वी रूट टू, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए वी रूट टू में, तो four two, four root two metre per second, A choice is correct. उम्मीद करता हूं कि आपको ये रूल समझ में आया होगा। पढ़ते रहिए और खुश रहिए।